ये मिथुन चक्रवर्ती बोल रहा है, इसीलिए बार बार कह रहा हूं, हम कुछ भी करेंगे, कुछ भी। हमको वो कार्यकर्ता चाहिए जो सामने आके लड़ेंगे। हमको वो कार्यकर्ता चाहिए जो सीना तान के बोलेंगे मार, देखता हूं तेरे में कितनी गोली है। लेकिन एक दिन आएगा जब हम तुमको काट के भागीरथी में नहीं, तो भागीरथी हमारी माँ है, पुण्य माँ है, तुमको तुम्हारी जमीन के अंदर तुमको फेंकेंगे उधर। हमारे झाड़ का एक फल तोड़ोगे तो हम आपके झाड़ का चार फल तोड़ देंगे।
ये मैं कहता हूं कि आतंकवाद पॉलिटिशियंस की विरासत है। Terrorism is a monopoly of the politicians. सियासतदान लोग की विरासत है। दहशतगर्दी, आतंकवाद पॉलिटिशियंस की विरासत है। क्यों? क्योंकि जितने भी मैंने अटैक्स आपसे कहे और जितने भी आप जानते हैं जिसका मैंने तज़किरा किया, उसके बाद चाहे 9/11 हो, चाहे अफगानिस्तान अटैक हो, चाहे इराक में अटैक हो, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इसके पीछे पॉलिटिशियंस है। आप तहकीक करेंगे, ये सब जितने हमले हुए उसके पीछे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट पॉलिटिशियंस का हाथ है। इसीलिए मैं कहता हूं कि आतंकवाद, दहशतगर्दी पॉलिटिशियंस की विरासत है। अंग्रेज ने हम पे हुकूमत की है। 60 साल पहले हमने अंग्रेज को निकाल दिया देश के। अंग्रेज ब्रिटिश की पॉलिसी थी डिवाइड एंड रूल, तफरका पैदा करो और हुकूमत करो, डिवाइड एंड रूल। हमने अंग्रेज को तो देश के बाहर निकाल दिए, लेकिन हमारे पॉलिटिशियन ने अंग्रेज की विरासत ले ली और वो भी करते डिवाइड एंड रूल। आज की तारीख में आप हिंदुस्तान की तारीख पढ़ेंगे, आज हिंदुस्तान सबसे अव्वल मुल्क है, सबसे अव्वल देश है जिसमें सबसे ज्यादा कम्युनल राइट्स, सबसे ज्यादा मजहब के नाम पे दंगे फसाद होते हैं। सबसे ज्यादा दंगे फसाद अगर कोई मुल्क में होता है इस दुनिया में, वो हिंदुस्तान। इसके जिम्मेदार है सिर्फ पॉलिटिशियंस। अक्सर आप देखेंगे हर दंगे फसाद के पीछे अक्सर मजहब का नाम है, अक्सर हिंदू मुस्लिम है, कभी-कभी हिंदू क्रिश्चियन है। अक्सर मजहब को आपस में लड़ाते हैं, काय के लिए? अपने वोट बैंक के लिए, अपने गद्दी को बचाने के लिए, अपने सीट हासिल करने के लिए वो बेगुनाह इंसानों को आपस में लड़ाते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं, मेरे नजर में दहशतगर्दी, आतंकवाद पॉलिटिशियनों की विरासत है। इंडिया की मिसाल देने लगूं, उतना वक्त नहीं है, चंद अहम मिसाल कहूंगा मैं। पहले नंबर पे है कि पॉलिटिशियन की कोई जात नहीं होती, चाहे कोई भी पॉलिटिशियन हो, American politician, UK politician, Indian politician, Hindu politician, Christian politician, Muslim politician, अक्सर पॉलिटिशियन वो लोग रिस्पॉन्सिबल है जितने भी राइट्स होते हैं अक्सर।
इसीलिए एक शख्स ने कहा था कि politician they add fire to the fuel, वो चिंगारी लगाते हैं ईंधन में चिंगारी। मैंने बोला नहीं नहीं, पॉलिटिशियन लोग they don't add fire to the fuel, they add fuel to the fire. वो ईंधन डालते हैं आग में। हमारी आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद ही पॉलिटिशियन का जिक्र कर सकता ना, आज़ादी के पहले तो करते थे हुकूमत अंग्रेज। आज़ादी के बाद सबसे बड़ा दंगा फसाद जो हिंदुस्तान में हुआ वो था बाबरी मस्जिद का। बाबरी मस्जिद को सन 1980 के पहले कौन जानता था? मैं तो नहीं जानता था, कुछ लोग शायद जानते थे। आम हिंदुस्तानी जानता ही नहीं था बाबरी मस्जिद क्या है और राम जन्मभूमि की जगह क्या है। ना मुस्लिम जानता था ना हिंदू जानता था, आम मुसलमान जानता ही नहीं था, आम हिंदू जानता ही नहीं था, आम हिंदुस्तानी नहीं जानता था। लेकिन इसको एक पॉलिटिकल प्लॉय बनाया गया पॉलिटिशियन वोट बैंक के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया था कि इस डिस्प्यूटेड साइट पे, इस इख्तिलाफी जगह पे कोई नहीं आना चाहिए। उसके बावजूद 6 दिसंबर सन उन्नीस सौ बयानवे में, 1992 में, 6 दिसंबर में एक बड़ी गैदरिंग हुई उसी डिस्प्यूटेड साइट के ऊपर, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि इशू के जगह पे। ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी इस मुल्क की, नो गैदरिंग, तो भी गैदरिंग हुई। कौन गैदरिंग किया? Opposite party of politicians, politicians in the opposite party. हुकूमत चाहती थी तो रोक सकती थी, आसानी है, पुलिस उसके पास है, हथियार था, आसानी, लेकिन नहीं रोका। क्यों नहीं रोका? ऑपोजिशन ने गैदरिंग की वोट बैंक के लिए, क्या मुझे वोट मिलेगा? पॉलिटिशियन जो पावर में थे, अगर मैं उनको रोकूंगा तो मेरा वोट बैंक जाएगा, तो जाने दिया, आन दो, नो प्रॉब्लम, आ जाओ, पीछे के रास्ते से आओ। लेकिन टेलीविजन पे दिख रहा था सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, नो गैदरिंग। उसके बाद क्या होता है, हजारों की तादाद में, 10,000 से ज्यादा, हजारों, tens of thousands of people, lakhs of people, लाखों लोग इकट्ठा हुए सब जगह से, त्रिशूल लेके बाबरी मस्जिद को शहीद करते। कोई भी अक्लमंद इंसान क्या त्रिशूल और तलवार से बाबरी मस्जिद नीचे आ सकती है? सैकड़ों साल से इतनी मजबूत इमारत आ सकती है? बोलते स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, प्लानिंग नहीं थी। टेलीविजन पे लाइव दिख रहा है, लाइव दिखा रहे, लाइव टेलीकास्ट, लाइव मैच होता है ना, वैसा लाइव दिखा रहे थे, कितने चैनल दिख रहा था। ऑपोजिशन के पॉलिटिशियन बैठे उधर, हुकूमत बैठे हो पुलिस के सामने, और बाबरी मस्जिद नीचे आती। कैसा? बाय डायनामाइट दिख रहा है। और बोलते हैं कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था। क्या स्पॉन्टेनियस प्लानिंग थी? बम के जरिए बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाता है। मुझे लगता है कि जॉर्ज बुश ने ये बाबरी मस्जिद डिमोलिशन को देख के उसको आइडिया आया होगा कि 9/11 न्यूयॉर्क ट्विन टावर को बम से गिराओ।
नाइन इलेवन पे मुझे ज़्यादा तकरीर नहीं करने का है, वो नाइन इलेवन तो इतना बड़ा, कम से कम दस तकरीर कर सकता हूँ मैं नाइन इलेवन के ऊपर, जॉर्ज बुश के ऊपर। लेकिन मुझे लगता है उसको आइडिया मिली बाबरी मस्जिद से। जिस तरीके से बाबरी मस्जिद को बम से गिराया गया और कहा गया कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, उसी तरीके से बम से गिराया ट्विन टावर को और कहा गया कि प्लेन ने मारा। चाहे तो इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर में टाइम लिया तो कहूँगा। क्या होता है? इमीडिएट सारे हिंदुस्तान में दंगे फसाद होते। दंगे फसाद होने के बाद एक्शन का रिएक्शन होता है, हजारों लोग मारे जाते, हजारों लोग का कत्ल होता है सारे हिंदुस्तान में, अक्सर मुसलमान, और खुसूसन बॉम्बे में। बाबरी मस्जिद डिमोलिश की कौन जिम्मेदार? कोई भी आम आदमी जिसको थोड़ी भी अकल है वो कहेगा नंबर वन रिस्पॉन्सिबल, सबसे ज्यादा जिम्मेदार ऑपोजिशन पॉलिटिशियन जिनने गैदरिंग की सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। नंबर टू जिम्मेदार जो पॉलिटिशियंस पावर में थे, वो रोक सकते थे लेकिन नहीं रोका। क्यों? वोट बैंक जाएगा, उसके वजह दंगे फसाद होते। दंगे फसाद में पुलिस चाहती दंगे फसाद को रोक सकती। आप कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, मैं तो बहुत से पुलिस ऑफिसर से बात कर चुका हूं इधर और बाहर भी, कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, दंगे फसाद को रोकना तो आसान सी बात है, जैसा शुरू हुआ विद इन अ फ्यू आवर्स, चंद घंटों में रोका जा सकता है। अगर कम पुलिस फोर्स है तो रिजर्व फोर्स को बुलाओ। टेररिस्ट अटैक्स को रोकना बहुत मुश्किल है, कुछ रोक सकते, सब नहीं, सब रोकना नामुमकिन है सौ फीसद, कुछ को रोक सकते। दंगे फसाद सौ फीसद रोकना आसान है अगर पुलिस फोर्स चाहे तो, लेकिन जो पुलिस चाहती भी रोकना नहीं रोक सकती थी। क्यों? क्योंकि उनको पॉलिटिशियन का दबाव था। पुलिस फोर्स तो फाइनली गवर्नमेंट के अंदर आती ना, होम मिनिस्टर के अंडर। वो पुलिस ऑफिसर चाहता भी था बेगुनाह मुसलमान का कत्ल ना हो, फिर भी कुछ नहीं कर सकता। क्यों? उसके सिर के ऊपर पॉलिटिशियन है। हमारी आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद ही पॉलिटिशियन का जिक्र कर सकता ना, आज़ादी के पहले तो करते थे हुकूमत अंग्रेज। आज़ादी के बाद सबसे बड़ा दंगा फसाद जो हिंदुस्तान में हुआ वो था बाबरी मस्जिद का। बाबरी मस्जिद को सन 1980 के पहले कौन जानता था? मैं तो नहीं जानता था, कुछ लोग शायद जानते थे। आम हिंदुस्तानी जानता ही नहीं था बाबरी मस्जिद क्या है और राम जन्मभूमि की जगह क्या है। ना मुस्लिम जानता था ना हिंदू जानता था, आम मुसलमान जानता ही नहीं था, आम हिंदू जानता ही नहीं था, आम हिंदुस्तानी नहीं जानता था। लेकिन इसको एक पॉलिटिकल प्लॉय बनाया गया पॉलिटिशियन वोट बैंक के लिए।
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया था कि इस डिस्प्यूटेड साइट पे, इस इख्तिलाफी जगह पे कोई नहीं आना चाहिए। उसके बावजूद 6 दिसंबर सन उन्नीस सौ बयानवे में, 1992 में, 6 दिसंबर में एक बड़ी गैदरिंग हुई उसी डिस्प्यूटेड साइट के ऊपर, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि इशू के जगह पे। ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी इस मुल्क की, नो गैदरिंग, तो भी गैदरिंग हुई। कौन गैदरिंग किया? Opposite party of politicians, politicians in the opposite party. हुकूमत चाहती थी तो रोक सकती थी, आसानी है, पुलिस उसके पास है, हथियार था, आसानी, लेकिन नहीं रोका। क्यों नहीं रोका? ऑपोजिशन ने गैदरिंग की वोट बैंक के लिए, क्या मुझे वोट मिलेगा? पॉलिटिशियन जो पावर में थे, अगर मैं उनको रोकूंगा तो मेरा वोट बैंक जाएगा, तो जाने दिया, आन दो, नो प्रॉब्लम, आ जाओ, पीछे के रास्ते से आओ। लेकिन टेलीविजन पे दिख रहा था सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, नो गैदरिंग। उसके बाद क्या होता है, हजारों की तादाद में, दस हजार से ज्यादा, हजारों, tens of thousands of people, lakhs of people, लाखों लोग इकट्ठा हुए सब जगह से, त्रिशूल लेके बाबरी मस्जिद को शहीद करते। कोई भी अक्लमंद इंसान क्या त्रिशूल और तलवार से बाबरी मस्जिद नीचे आ सकती है? सैकड़ों साल से इतनी मजबूत इमारत आ सकती है? बोलते स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, प्लानिंग नहीं थी। टेलीविजन पे लाइव दिख रहा है, लाइव दिखा रहे, लाइव टेलीकास्ट, लाइव मैच होता है ना, वैसा लाइव दिखा रहे थे, कितने चैनल दिख रहा था। ऑपोजिशन के पॉलिटिशियन बैठे उधर, हुकूमत बैठे हो पुलिस के सामने, और बाबरी मस्जिद नीचे आती। कैसा? बाय डायनामाइट दिख रहा है। और बोलते हैं कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था। क्या स्पॉन्टेनियस प्लानिंग थी? बम के जरिए बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाता है। मुझे लगता है कि जॉर्ज बुश ने ये बाबरी मस्जिद डिमोलिशन को देख के उसको आइडिया आया होगा कि 9/11 न्यूयॉर्क ट्विन टावर को बम से गिराओ। 9/11 पे मुझे ज्यादा तकरीर नहीं करने का है, वो 9/11 तो इतना बड़ा, कम से कम 10 तकरीर कर सकता हूं मैं 9/11 के ऊपर, जॉर्ज बुश के ऊपर। लेकिन मुझे लगता है उसको आइडिया मिली बाबरी मस्जिद से। जिस तरीके से बाबरी मस्जिद को बम से गिराया गया और कहा गया कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, उसी तरीके से बम से गिराया ट्विन टावर को और कहा गया कि प्लेन ने मारा। चाहे तो इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर में टाइम लिया तो कहूंगा। क्या होता है? इमीडिएट सारे हिंदुस्तान में दंगे फसाद होते। दंगे फसाद होने के बाद एक्शन का रिएक्शन होता है, हजारों लोग मारे जाते, हजारों लोग का कत्ल होता है सारे हिंदुस्तान में, अक्सर मुसलमान, और खुसूसन बॉम्बे में।
बाबरी मस्जिद डिमोलिश की कौन जिम्मेदार? कोई भी आम आदमी जिसको थोड़ी भी अकल है वो कहेगा नंबर वन रिस्पॉन्सिबल, सबसे ज्यादा जिम्मेदार ऑपोजिशन पॉलिटिशियन जिनने गैदरिंग की सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। नंबर टू जिम्मेदार जो पॉलिटिशियंस पावर में थे, वो रोक सकते थे लेकिन नहीं रोका। क्यों? वोट बैंक जाएगा, उसके वजह दंगे फसाद होते। दंगे फसाद में पुलिस चाहती दंगे फसाद को रोक सकती। आप कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, मैं तो बहुत से पुलिस ऑफिसर से बात कर चुका हूं इधर और बाहर भी, कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, दंगे फसाद को रोकना तो आसान सी बात है, जैसा शुरू हुआ विद इन अ फ्यू आवर्स, चंद घंटों में रोका जा सकता है। अगर कम पुलिस फोर्स है तो रिजर्व फोर्स को बुलाओ। टेररिस्ट अटैक्स को रोकना बहुत मुश्किल है, कुछ रोक सकते, सब नहीं, सब रोकना नामुमकिन है सौ फीसद, कुछ को रोक सकते। दंगे फसाद सौ फीसद रोकना आसान है अगर पुलिस फोर्स चाहे तो, लेकिन जो पुलिस चाहती भी रोकना नहीं रोक सकती थी। क्यों? क्योंकि उनको पॉलिटिशियन का दबाव था। पुलिस फोर्स तो फाइनली गवर्नमेंट के अंदर आती ना, होम मिनिस्टर के अंडर। वो पुलिस ऑफिसर चाहता भी था बेगुनाह मुसलमान का कत्ल ना हो, फिर भी कुछ नहीं कर सकता। क्यों? उसके सिर के ऊपर पॉलिटिशियन है। दंगे फसाद होते हैं बंबई में, एक हजार पांच सौ मुसलमान का कत्ल होता है, मोर देन 90-95% जिनका कत्ल होता है मुसलमान होते हैं। एक हजार आठ सौ से ज्यादा घायल होते हैं बॉम्बे राइट्स में। इवन पार्टीशन के वक्त भी बॉम्बे में इतना बड़ा दंगा फसाद है, और जिस तरीके से ये दंगे फसाद हुए, और पुलिस चाहती रोक सकती थी, नहीं रोकी। हजारों बेगुनाह लोग की कत्ल हुआ। थोड़ा पहले रिएक्शन था दिसंबर में, उसके बाद जब इतने मुसलमान मरे तो गवर्नमेंट सोचने लगी अभी वोट बैंक मुस्लिम की जाएंगी, बड़ी छोटी है, तो क्या की वन जज कमीशन, श्री कृष्ण कमीशन को, भाई डरो मत, जो भी जिम्मेदार है वो गिरफ्तार होंगे, और कायम करते वन जज कमीशन श्री बी एन कृष्ण को, श्री बी एन श्री कृष्ण को, श्री कृष्णा कमीशन। और मुझे कहना पड़ेगा बिलाशुबा कि जस्टिस श्री कृष्णा वो एक डिवाउट हिंदू है, हिंदू धर्म का पालन करते हैं, लेकिन साथ-साथ वो एक जस्ट और अपराइट इंसान है, साथ-साथ वो एक ईमानदार और अदल के इंसान है, नागरिक है। हमें गर्व है उसके ऊपर।
जस्टिस श्री कृष्णा अकेला वन मैन कमीशन, वो क्या करता है? वो तहकीक करने लगता है कि जिम्मेदार कौन है। रिपोर्ट बनाते दो वॉल्यूम में, पहले वॉल्यूम में कहाँ कहाँ हमले हुए, क्यों हुए, क्या, दूसरे वॉल्यूम में कौन कौन जिम्मेदार थे। श्री कृष्णा कहते हैं, जस्टिस श्री कृष्णा, मैं नहीं कह रहा हूं, जस्टिस श्री कृष्णा कहते हैं कि ये राइट्स के जिम्मेदार, it was pre planned by the opposition politicians of Maharashtra. अपने रिपोर्ट में लिखते हैं नंबर वन रिस्पॉन्सिबल शिवसेना बाल ठाकरे। मैं नहीं कह रहा हूं, श्री कृष्णा के, justice Shri Krishna. Number two, the politicians in power, they could have stopped it. जो पॉलिटिशियंस पावर में थे वो रोक सकते थे, लेकिन नहीं रोका। नाम लिख के कहता है, माशाअल्लाह गट्स है उसके पास, हिम्मत है उसके पास, जस्टिस श्री कृष्णा। मैं उसको कांग्रेचुलेट करता हूं, अकेला मैन। मैंने कोशिश किया कि आज उनको स्टेज के ऊपर चीफ गेस्ट जैसा बनाऊं, लेकिन मैंने दावत बहुत लेट दी, और कोई जस्टिस को भी कोशिश की, लेकिन लेट मुझे ध्यान आया कि एक को चीफ गेस्ट बना सकते थे। कई प्रोग्राम में काफ़ी जस्टिस आ चुके हैं। वो लिखता है कि रूलिंग पार्टी शरद पवार भी रिस्पॉन्सिबल है। मैं नहीं कहता हूं, जस्टिस श्री कृष्णा, डिफेंस मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर सुधाकर राव वो भी रिस्पॉन्सिबल, नाम लेके लिख रहा है। मानना पड़ेगा उस शख्स को, दाद देता हूं मैं उसकी, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उसकी हिफाजत करे, गट से उसमें। वो लिखता है ऑपोजिशन पार्टी पहली रिस्पॉन्सिबल, लोकल महाराष्ट्र गवर्नमेंट की, रूलिंग पार्टी नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबल, उसके बाद police force which was hand in glove responsible. नाम ले रहे पुलिस ऑफिसर का, नाम लेके 26 पुलिस स्टेशन जो बॉम्बे के ज्यूरिडिक्शन में, वो जाके साल भर नोट करते रहा, अकेला शख्स, नाम लेके कमिश्नर, जॉइंट कमिश्नर, नाम भी लिया त्यागी, दैट टाइम जॉइंट कमिश्नर क्या था उस टाइम, नाम लेके पुलिस ऑफिसर के रिस्पॉन्सिबल, रिस्पॉन्सिबल। कहता है शुरुआत हुई बाबरी मस्जिद से, एल के आडवाणी का नाम भी अंदर है, एल के आडवाणी बाबरी मस्जिद नाम लेते हुए। मैं तहकीक किया, लेकिन फिर पता चला ये शख्स जस्टिस बी एन श्री कृष्णा, हिम्मत है उसमें, नाम लेते हुए। तो हम जानते हैं ये वजह कि इसके जिम्मेदार नंबर वन है पॉलिटिशियंस। इसीलिए हम मुसलमान को इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे गर्व है, हमें फख्र है इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे।
हो सकता है कि पॉलिटिशियन हमें छोड़ देंगे, एक आम जो हिंदुस्तानी है, खुसूसन हम मुस्लिम, हम मुसलमान, चाहे पॉलिटिशियन हमें धोखा देंगे, चाहे कई बार पुलिस धोखा देंगी, लेकिन इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे हमें गर्व है। और हम दुआ करते हैं अल्लाह से क्या ये जुडिशरी सिस्टम को पॉलिटिशियन की भनक ना लगे, वरना खुदा इस देश को बचा सकता है। बॉम्बे राइट्स के बाद जो दिसंबर 92 में हुआ था और जनवरी 93 में, दो महीने बाद 12 मार्च 1993 में होता है बॉम्बे में सीरियल बॉम्ब ब्लास्ट। 13 बॉम्ब फूटते हैं, 13 बॉम्ब धमाके होते हैं बॉम्बे में, जिसमें 250 से ज्यादा इंसानों का कत्ल होता है और हजारों लोग इसमें घायल होते हैं। उस टाइम कहना था हो सकता है कि बॉम्ब ब्लास्ट मुसलमानों ने किया था। दो साल पहले जब तकरीर की थी उसके चंद दिन बाद ये वर्डिक्ट आने वाला था, ये जो केस चल रहा था बॉम्बे बॉम्ब ब्लास्ट 93 का, जब तकरीर की थी उस टाइम ये केस का जजमेंट नहीं आया था। जस्टिस श्री कृष्णा कहते हैं कि ये bomb blast was a reaction, और ये बॉम्ब ब्लास्ट के पहले और राइट्स के बाद जनवरी फरवरी 1993 में माहौल बम्बई में मुसलमान के लिए बहुत गंभीर था। जब मुस्लिम, आम मुस्लिम सड़कों पे चलते थे, जब वो ट्रेन में ट्रैवल करते थे, सफर करते थे, बस में जाते थे, लोग उन्हें घूरते थे, उनको ताने मारते थे। मुसलमान का सड़कों पे निकलना मुश्किल हो गया। बॉम्ब ब्लास्ट होने के बाद हालत बदल गई। हर मुसलमान जानता है कि बेगुनाह इंसान की जान लेना गलत है। इस्लाम नहीं सिखाता है कि आप बेगुनाह लोग को कत्ल करो। अक्सर मुसलमान जानने के बाद कि ये बॉम्ब ब्लास्ट जो हुआ बंबई में 1993 मार्च में गलत था, गैर इस्लामी था, फिर भी अक्सर मुसलमान खुश हुए, कम से कम हम सिर उठा के चल तो सकते हैं। जस्टिस श्री कृष्णा कहते it was a reaction of the Muslims. और इसके केस के बारे में बाद में हम जिक्र करेंगे, लेकिन यह कहना जरूरी है कि आप कोई बेगुनाह गैर मुस्लिम का कत्ल नहीं कर सकते, क्योंकि कोई और गैर मुस्लिम ने आपको तकलीफ दिया और आप कोई और गैर मुस्लिम को तकलीफ देंगे, ये बिल्कुल अनइस्लामिक है।
ये जो ढाई सौ लोग मरे बम्बई में बॉम्ब ब्लास्ट के जरिए, उसका जिम्मेदार कौन? कौन लोग? वही लोग जो बाबरी मस्जिद के अंदर ऑपोजिशन पार्टी ने जो गैदरिंग की, नंबर वन। नंबर टू, क्यों ऑपोजिशन ने की वोट बैंक के लिए। नंबर टू, पॉलिटिशियन जो पावर में थे जानबूझ के नहीं रोका, नहीं तो सीट चले जाएंगी, वो रिस्पॉन्सिबल है। नंबर थ्री, आम जनता जो पॉलिटिशियन के बहकावे में आ गई। नंबर चार, जो पुलिस रोक सकती थी नहीं रोकी। नंबर पांच, जो लोग ने राइट्स किए दिसंबर 92 और जनवरी 93 में, वो लोग रिस्पॉन्सिबल थे। महाराष्ट्र के पॉलिटिशियन, रूलिंग एंड ऑपोजिशन, वही लोग, सदर सबके पॉलिटिशियंस। आप आमतौर पे कोई भी दंगे फसाद के बैकग्राउंड में जाओ, डायरेक्टली एंड डायरेक्टली जो भी टेररिस्ट अटैक्स है, directly and directly almost all, अक्सर सभी के पीछे पॉलिटिशियंस का हाथ है। दस साल के बाद 2002 में 27 फरवरी के बाद, फरवरी से लेके मार्च तक के दंगे फसाद हुए गुजरात में। क्यों? क्योंकि 26 फरवरी को 2002 में coach number S six Sabarmati express का वो जलाया गया, वो डिब्बा जलाया गया और इल्जाम था मुसलमानों पे। तहकीक करने के बाद पता लगा, फॉरेंसिक रिपोर्ट भी कहती है, एविडेंस के बाद पता लगा कि ये डिब्बा, ये जो डिब्बा था ये अंदर से जलाया गया था। It was inside job, clear cut report है। वो एस सिक्स का डब्बा जो जलाया गया था साबरमती एक्सप्रेस का गोधरा पे, वो अंदर से तेल फेंका गया था, वो प्लानिंग थी। छप्पन लोग मरे, कोई कहता पचपन, पचास से ज्यादा मरे। बाद में पता चला कई लोग जो मरे की लिस्ट में नाम था वो बाद में जिंदा थे। कितने लोग मरे अल्लाह ही जानता है, बट मरे काफी लोग। जिम्मेदार पॉलिटिशियंस। फौरन next day there was a state financed supervised program. Report कहती है कि state managed, hand in glove, politicians, police, massacre था, हजारों लोग का कत्ल किया गया था गुजरात में। ऑफिशियल गवर्नमेंट रिपोर्ट कहती है 793 मुस्लिम डाइड एंड 253 हिंदूज। लेकिन ऑर्गेनाइजेशन कहती है, एनजीओ, ह्यूमन राइट के ऑर्गेनाइजेशन, 2000, ढाई हजार, कोई कहता है 3000 लोग का कत्ल हुआ, अक्सर मुसलमान।
कुछ ऑर्गेनाइजेशन कहती है कि पांच हजार लोग गुजरात में इस दंगे फसाद में कत्ल हुए उनके। कोई कहता है आठ से दस हजार, लेकिन आसानी से हम कह सकते हैं ये ऑर्गेनाइजेशन ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट पढ़ के तीन हजार से छह हजार लोग का कत्ल हुआ। जितने लोग नाइन इलेवन में मरे उससे ज्यादा गुजरात में मरे। जितना नुकसान नाइन इलेवन में हुआ उससे ज्यादा नुकसान गुजरात में हुआ। करोड़ की प्रॉपर्टी जलाई गई। रिपोर्ट है, कितने वीडियो फिल्म्स अवेलेबल है, कितने बुकलेट छपे, कितने बुक्स मौजूद है, प्रूफ, आई विटनेसेस। हजारों मुसलमान का कत्ल हुआ, हजारों मुसलमान औरतें, हमारे मां, हमारे बहन, उनका खुलेआम बलात्कार हुआ। कौन कहता है? मुसलमान ने। NGO report, human rights commission, अब पढ़िए सब। हजारों मुसलमान औरतों का खुलेआम बलात्कार हुआ, जिना बिल जब्र हुआ, उनकी इज्जत लूटी गई। टेंस ऑफ थाउजेंड, दस हजारों से ज्यादा मुसलमान की दुकानें लूटे गई, मुसलमान के एस्टेब्लिशमेंट लूटे गए। टेंस ऑफ थाउजेंड, पचास हजार से ज्यादा मुसलमान के घर को लूटा गया, घर को आग लगाया गया। लाखों मुसलमान बेघर हुए। इसके जिम्मेदार कौन? ये कौन लिखता है ये सब रिपोर्ट जो मेरी है, मुस्लिम रिपोर्ट नहीं है। तो आपको लगता होगा ये सब मेरी तहकीक जो है, मैं अगर हिंदुइज्म का बात करता हूँ तो हिंदू स्कॉलर्स क्या कहते हैं देखता हूँ वेद के बारे में, क्रिश्चियनिटी क्रिश्चियन स्कॉलर्स, इसी तरीके से ये सब रिपोर्ट जो है टेररिस्ट अटैक की नॉन मुस्लिम रिपोर्ट है। आप वेबसाइट पे जाइए, एफबीआई की या अमेरिकन सोर्स की, खुद की रिपोर्ट नहीं है मेरी। और कितने मैगजीन छपे। इस टाइम मुझे दाद देने पड़ेगा इंडियन मीडिया की। मीडिया बहुत बार गड़बड़ करते हैं, लेकिन इंडियन मीडिया अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात रायत में एक आध को छोड़ के जो मीडिया पॉलिटिशियन कंट्रोल्ड है उसको छोड़ के अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह साफ साफ चैनलों पे दिखाया क्या गलत काम हो रहा है मुसलमान के खिलाफ, क्या हम बेगुनाह मुसलमानों को मारा जा रहा है, उनकी इज्जत लूटी जा रही है, उनका राज फास कर रहे थे। फिर भी पॉलिटिशियन को कोई फर्क नहीं पड़ता। उनकी प्लानिंग थी कि हमको ये दहशत पैदा करना है ताकि there will be polarization of votes, vote but जाए और वोट हमारे तरफ आए, और वो बिल्कुल कामयाब हुए। जब नेक्स्ट इलेक्शन हुआ वो बड़ी तादाद में जीते, टू थर्ड मेजॉरिटी। ये जो हजारों मुसलमान लोग मरे, उनका कत्ल किया गया है, हजारों मुसलमान औरत को रेप किया गया है, हजारों लाखों दुकानें घर लूटे गए, जलाए गए, उसका जिम्मेदार कौन? वही लोग, number one politician, politician of the ruling state of Gujarat, pre planned.
सेंट्रल गवर्नमेंट की हुकूमत जो थी वो रोक सकती थी, वो भी डर गई, रोकेंगे तो वोट बैंक जाएंगे, करने दो। Number three, the police force responsible. कौन कह रहा है? ये नॉन मुस्लिम रिपोर्ट्स ना सब है, non Muslim reports, NGOs, human rights के ऑर्गेनाइजेशन, हैंड इन ग्लव। कुछ पुलिस अफसरान जब बचाने गए मुसलमान को तो उनके अगेंस्ट इल्जाम लगाया गया, और इस हद तक कि गुजरात हाई कोर्ट ने भी साथ दिया उनका, इतने हद तक कि Supreme Court had to interfere, Supreme Court India की इंटरफियर की और उसके ऊपर पाबंदी लगाई। एविडेंस खुला खुला एविडेंस पड़ा है, आपको सबूत चाहिए, खुले आम सबूत है, वीडियो रिकॉर्डिंग है।
जी खुश आमदीद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। दहशतगर्द क्या है, दहशतगर्द होते कौन है, मैं आपको वाज़ेह कर दूँ, दहशतगर्दों का कोई भी मज़हब नहीं होता। और अगर आप मगरबी मीडिया को सुनेंगे जिस तरह बीबीसी और सीएनएन, तो वो हमेशा से एक मिशन पर है, वो हमेशा से इस्लाम को किसी न किसी एंगल से, किसी न किसी ज़ाविये से या किसी न किसी भी तरीके से इस्लाम पर तनकीद और इस्लाम को बदनाम करने और इस्लाम को दहशतगर्दी के साथ जोड़ने में लगा हुआ है। लिहाजा सबसे पहले आप इनका बायकाट कीजिए। दूसरी बात, दहशतगर्दी होती क्या है? दहशतगर्दी कहते हैं किसी को बेगुनाह कत्ल करना। कातिल को भी नहीं पता कि वो क्यों कत्ल कर रहा है और जो मकतूल है उसको भी पता नहीं कि वो मुझे क्यों मार रहा है। और यही बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौदह सौ साल पहले बता दी है कि क़यामत के अलामात में से एक अलामा ये भी है कि कातिल और मकतूल दोनों को पता नहीं होगा कि मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ और वो क्यों मुझे मार रहा है। तो भाइयों दोस्तों, आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लें, अपने इर्द गिर्द माहौल देखें, दुनिया के हालात देखें, यही चल रहा है। कातिल को भी नहीं पता वो क्यों मार रहा है और मकतूल को भी नहीं पता कि वो क्यों मर रहा है। तो दहशतगर्दी का मज़हब से कोई भी ताल्लुक़ नहीं। अगर कोई इस्लाम पर उंगली उठाए कि इस्लाम एक दहशतगर्द इस्लाम एक दहशतगर्द मज़हब है, तो ज़रा मुझे ये बताए कि मुसलमानों ने हिंदुस्तान पर एक हज़ार साल तक हुकूमत की, कौन सी दहशतगर्द तंजीम थी मुसलमानों की कि आज भी हिंदुस्तान में मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है? इंडोनेशिया और मलेशिया में मुसलमानों का नाम लेने वाला कोई नहीं था, आज वहाँ पर मुसलमानों की तादाद बढ़ रही है। कौन सी मुसलमान आर्मी वहाँ पर गई या कौन सी मुसलमान दहशतगर्द तंजीम वहाँ पर गई और वहाँ पर इस्लाम के परचम लहराए?
अच्छा, नाइन इलेवन का वाक़या आपको याद होगा 2001 में, उसको भी जोड़ दिया जाता है उसामा बिन लादेन से और मुसलमानों के ख़िलाफ़, जबकि ख़ुद अमेरिका के जर्नलिस्ट, अमेरिका के मुख्तलिफ़ चैनलों ने इसको एक प्री मेक और इसी तरह एक ऑन मेड ड्रामा करार दिया था। और ये भी सामने आई थी ये बात कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में उस वक़्त जितनी भी इंफॉर्मेशन थी, जितनी भी ज़रूरी चीज़ें थे, वो शिफ्ट हो गए थे। तो ये सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक ठोस सबूत हासिल करने के लिए ये एक ड्रामा रचाया गया और उसके बाद अपना काम ये शुरू करते गए। लेकिन बिला आखिर जब तक हारे तो 2020 में ये वापस खाली हाथ लौटे, ये अमेरिका वाले। इसी तरह बहुत सारे लोग जो मुसलमानों को बदनाम करने के पीछे पड़े हैं, कोई एक सबूत या कोई एक ठोस सच्चाई वो सामने लाए, उसके बाद हम मान लेंगे, लेकिन बिल्कुल वो नहीं ला सकते। इसी तरह जो मगरबी मीडिया है वो भी कभी जिहाद को दहशतगर्दी का नाम देते हैं। मैं मैं आपसे पूछता हूँ, जब आपके अमेरिका पर कोई हमला करता है तो जवाब में आप सेल्फ डिफेंस के तौर पर हमला करते हैं, तो फिर आप उसको क्या नाम देते हैं? इसी तरह इस्लाम भी सेल्फ डिफेंस, अपनी इस्लाम की हिफाजत के लिए, अपने कुरान की हिफाजत के लिए अगर कोई हरकत करे या कोई काम करे तो आप उसको, हम उसको जिहाद का नाम देते हैं। भाई इस्लाम से बड़ा एक इंसानियत वाला मज़हब हो ही नहीं सकता। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर आपने एक बेगुनाह इंसान को कत्ल किया तो इसका मतलब आपने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और अगर आपने एक इंसान की जान बचाई इसका मतलब आपने पूरी इंसानियत को बचाई। ये वाला स्टेटमेंट जो अल्लाह ताला ने कुरान में दिया है, ये स्टेटमेंट कुरान के अलावा, इस्लाम के अलावा ना आपको यहूदियत में मिलेगा, ना ईसाइयत में, ना किसी और में। और dr zakir naik ने भी इसके ऊपर खूब बराबर रोशनी डाली। तो इन सब चीज़ों से साबित होता है कि इस्लाम जो है वो एक मुकम्मल ज़ाबित हयात है और इस्लाम को बदनाम करने वाले आखिर में ख़ुद ही बदनाम होते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।